हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। दोस्तों, यदि आप एक न्यू मैकेनिक हैं तो यह जानकारी आज मैं आप लोगों के लिए ही लेकर आया हूं। जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरे पास एक ओनी कंपनी का कलर टेलीविज़न का किट है। और यह किट दोस्तों हम कब लगाते हैं, जब जो टेलीविज़न पर किट लगा होता है वह पूरी तरह से दोस्तों ख़राब हो जाता है और रिपेयर करने लायक नहीं रह जाता, तब हम न्यू किट लगाते हैं। तो आज दोस्तों मैं कुछ जानकारी लेकर आया हूं कि नया किट आप यदि लगाते हैं तो उसमें कुछ प्रॉब्लम भी आ सकती है, तो उसे आप कैसे ठीक कर सकेंगे। तो आप देख सकते हैं यह जो कलर किट है ओनी कंपनी का है। और एक बात याद रखिएगा कि टेलीविज़न चाहे चौदह इंच का हो, पंद्रह इंच का, सत्रह इंच का, बीस या इक्कीस इंच का, तो आपका जो मार्केट में यह नॉर्मल किट मिलता है आप इसे चौदह इंच से लेकर और इक्कीस इंच तक के टेलीविज़न पर लगा सकते हैं। इसके साथ में आपको रिमोट वगैरह मिल जाता है और सर्विस मेनू का बुक आपको यह मिल जाता है, मतलब कि एक पेज मिलता है जिस पर आपको सर्विस मेनू कैसे ओपन करना है उसकी जानकारी इस पर आपको दी गई होती है। और साथ साथ देख सकते हैं दोस्तों, यह आपको एक टेलीविज़न के सामने लगाने के लिए छोटा सा किट मिलता है। इस पर सेंसर वगैरह लगा होता है, साथ साथ दोस्तों इस पर बटन भी लगा होता है। इसे आप सामने जो है लगा सकते हैं टेलीविज़न पर। और जैसे कि रिमोट वगैरह यदि ख़राब हो जाता है तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ साथ देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से इस पर ऑडियो वीडियो का सॉकेट भी मिल जाता है। और इन सब का कनेक्शन करने के लिए हमें पूरा वायर जो है मिल जाता है। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से स्पीकर का वायर, ऑडियो वीडियो के लिए जो वायर सॉकेट होता है वह मिल जाता है। और योग का जो केबल है वो योग में लगाने के लिए वायर भी हमें मिल जाता है। और इस किट को इंस्टॉल करना बहुत ही आसान होता है। तो दोस्तों आप किट तो इंस्टॉल कर लेंगे, लेकिन हो सकता है कुछ जानकारी आपको ना हो, तो उसके बारे में आज मैं जानकारी आपको दूंगा। जैसे कि आप देख सकते हैं जो किट है, तो इसे दोस्तों आप किसी भी चौदह इंच, पंद्रह इंच, सत्रह इंच मॉनिटर ट्यूब और बीस इक्कीस इंच के टेलीविज़न पर आप लगा सकते हैं। केवल अंतर क्या होता है कि कोई कोई जो picture ट्यूब होता है उसका जो नेक होता है तो मोटा होता है, पतला होता है, जिस पर दोस्तों आप यह बेस जो है चेंज करके जो है और इस किट को लगा सकते हैं बड़ी आसानी से। और जब इस किट को दोस्तों आप किसी भी टेलीविज़न पर इंस्टॉल करते हैं तो कुछ प्रॉब्लम जो है आपके सामने आ सकती है, जैसे कि picture वगैरह का जो हाइट वगैरह है तो बहुत ज़्यादा हो जाना, बहुत ही कम होना, और साथ साथ दोस्तों हॉरिजॉन्टल में भी आपका picture जो है कटा होना कि फिर ज़्यादा जो है आपका फैला हुआ होना। तो यह जो सारी समस्याएं हैं दोस्तों आपको देखने को मिल सकता है। क्या होता है कि हम रिमोट से सर्विस मेनू को ओपन करके, जैसे कि आप देख सकते हैं रिमोट पर एक हिडन छुपा हुआ बटन होता है जिसे प्रेस करके और हम कलर वगैरह सेट करते हैं, हाइट वगैरह सेट करते हैं, ब्राइटनेस वगैरह भी सेट कर सकते हैं। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हाइट वगैरह इतना ज़्यादा जूम होता है कि हम इस सर्विस कोड से भी ठीक नहीं कर सकते हैं। इसके लिए हमें करना क्या होता है कि इस किट से ही हाइट का जो प्रॉब्लम है उसे ठीक करना होता है। तो आज दोस्तों मैं एक छोटा सा जानकारी दूंगा, तो इस वीडियो को पूरा कंप्लीट देखें तभी दोस्तों आपको समझ में आएगा। तो जैसे कि दोस्तों आप इस रिमोट के सर्विस मेनू से टीवी का हाइट वगैरह सेट करते हैं और सेट नहीं हो पाता है, तो दोस्तों आप मैनुअली जो है तो इस किट से कैसे हाइट को ठीक करेंगे, कम ज़्यादा करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यह जो एक कैपेसिटर लगा हुआ है वर्टिकल सेक्शन पर, हज़ार एम एफ पैंतीस वोल्ट का दोस्तों यह कैपेसिटर है। और एक तरफ दोस्तों आप देख सकते हैं लाइन लगा हुआ है, यह इसका माइनस वाला पॉइंट है और इसका जो प्लस वाला पॉइंट है तो यह दोस्तों हमारा योक पर जाता है। और इसका जो माइनस वाला पॉइंट है तो आपको दोस्तों माइनस वाला पॉइंट देखना होगा कि इस कैपेसिटर का जो माइनस वाला पॉइंट है तो एक रेजिस्टेंस से होते हुए और ग्राउंड के बीच में जो है कनेक्ट होता है। मतलब कि यह जो कैपेसिटर लगा हुआ है हज़ार एम एफ पैंतीस वोल्ट का, पच्चीस वोल्ट का भी कैपेसिटर हो सकता है किसी किट में। इसका दोस्तों माइनस वाला पॉइंट आप देखेंगे कि एक रेजिस्टेंस से होकर और ग्राउंड के बीच में कनेक्ट होता है। जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों यह ग्राउंड है और ग्राउंड से और इसके माइनस पर, इस कैपेसिटर के माइनस पर एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है। और इस रेजिस्टेंस का दोस्तों वैल्यू आप देख सकते हैं, यह जो रेजिस्टेंस लगा हुआ है यह वन ओम का है। और यदि आपको हाइट बहुत ज़्यादा मिलता है, आपका सर्विस मेनू से भी हाइट कंट्रोल नहीं होता है, तो दोस्तों आपको यह जो रेजिस्टेंस है इसका वैल्यू आपको बढ़ाना पड़ेगा। मतलब कि आपको यदि एक ओम का यह रेजिस्टेंस लगा हुआ है और आपको हाइट जो है घटाना है तो दोस्तों आपको 1.6, 1.5 ओम का रेजिस्टेंस यहाँ लगाना होगा और आप देखेंगे कि आपका जो हाइट का प्रॉब्लम है तो वह ठीक हो जाएगा। और यह जो कैपेसिटर आप देख रहे हैं यह वर्टिकल सेक्शन में आपको जितने भी टेलीविज़न के किट हैं उस पर आपको मिलेगा, जिसका एक जो प्लस वाला पॉइंट है वह आपका सीधे योग को जाता है, देख सकते हैं। और एक जो माइनस वाला पॉइंट है तो ये जो माइनस वाला पॉइंट है आपका एक रेजिस्टेंस से होकर ग्राउंड से कनेक्ट होता है। यह जो रेजिस्टेंस है ओपन होने पर भी आप फॉल्ट ढूंढते रह जाएंगे और आपको टेलीविज़न पर जो है तो हॉरिजॉन्टल लाइन देखने को मिलता है। तो दोस्तों एक यह छोटा सा सेटिंग है जो कि मैंने आपको बताया। यदि आप सर्विस मेन्यू से भी हाइट को जो है कम या ज़्यादा नहीं कर सकते हैं तो इस रेजिस्टेंस का वैल्यू जो है कम ज़्यादा करके और आप हाइट को कंट्रोल कर सकते हैं। कभी-कभी दोस्तों ऐसा होता है कि हाइट जो है बहुत ही ज़्यादा हमें देखने को मिलता है नए किट पर भी, तो उसे दोस्तों हमें इस रेजिस्टेंस का वैल्यू कम ज़्यादा करके और हाइट को कंट्रोल करना होता है। इसके बाद एक दोस्तों प्रॉब्लम और आता है कि picture चौड़ाई में जो है कम रहता है या फिर ज़्यादा फैला रहता है। तो आपको योक वाला एक जो वायर है या जो रेड कलर वाला वायर होता है योक से जो कि आता है हॉरिजॉन्टल वाला वायर, जो कि दोस्तों यहाँ लगा होता है, उसे आपको यहाँ से निकाल कर और देख सकते हैं दोस्तों यह पाँच पिन जो है दिया हुआ है। तो यहाँ हमें दोस्तों घटते क्रम में इधर से जो है आपका वोल्टेज जो है बढ़ता जाता है, जिसे आप जैसे ही इसे लगाएंगे तो आपका टीवी स्क्रीन पर देखेंगे picture आपका फैलता जाएगा। तो एक दोस्तों छोटा सा सेटिंग है, मतलब कि ये जो योक वाला रेड वाला वायर है तो आपको यहाँ से निकाल कर और ये दोस्तों जो पिन है तो यहाँ आपको लगाना होगा। तो दोस्तों याद रखिएगा कि आप किसी भी टेलीविज़न पर, चाहे वह चौदह इंच का हो, पंद्रह, सत्रह, बीस, इक्कीस इंच का, तो किट आपका मार्केट में एक ही मिलेगा और केवल अंतर जो होगा तो बेस का ट्यूब आपका मोटे नेक का होगा, पतले नेक का होगा, तो आपको बेस चेंज करके और किट को लगाना होगा। और आपको अल्ट्रा स्लिम टेलीविज़न का किट जो है उनतीस इंच का, बत्तीस इंच का मार्केट में आपको अलग मिलेगा। दोस्तों नमस्कार।